नमस्कार दोस्तों, इस video mein hum log जानेंगे India Post Payment Bank का Customer ID कैसे पता करें। अगर आपने India Post Payment Bank में अकाउंट खुलवाए हैं और अगर आप India Post Payment Bank के मोबाइल बैंकिंग ऐप में रजिस्टर करके लॉगिन करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको Customer ID मांगा जाएगा, तभी आप मोबाइल बैंकिंग ऐप में लॉगिन हो पाएंगे। और अगर आपको अपना Customer ID नहीं पता है या फिर भूल गए हैं तो मैं आपको इस video में अपना Customer ID पता करने के एक दो नहीं बल्कि पूरे पांच तरीके बताने वाला हूं, जिसकी मदद से आप मेरे बताए गए तरीकों का उपयोग करके आसानी से अपना Customer ID को जान सकते हैं। दोस्तों, मेरे पिछले video India Post Payment Bank की IPPB mobile banking app में रजिस्टर और लॉगिन कैसे करें तथा India Post Payment Bank के अकाउंट का बैलेंस तथा मिनी स्टेटमेंट को मोबाइल बैंकिंग में रजिस्टर तथा लॉगिन किए बिना मिस कॉल या एसएमएस के द्वारा कैसे देखें, इन दोनों video में आप सभी दर्शकों का भरपूर प्यार एवं समर्थन मिला, जिसके लिए आप सभी का धन्यवाद। तथा इस video में मेरे बहुत से दर्शकों ने मुझसे अनुरोध किया कि अपना Customer ID को कैसे पता करें, इसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बनाइए। तो ये वीडियो उन सभी दर्शकों के लिए है। तो आइए बिना देर किए जानते हैं India Post Payment Bank की Customer ID को पता करने के तरीकों के बारे में। दोस्तों, इसका सबसे पहला और आसान तरीका है India Post Payment Bank की पासबुक के जरिए Customer ID को पता करना। दोस्तों, अगर आपने India Post Payment Bank का अकाउंट ओपन इसके ब्रांच में जाकर किए हैं तो आपको एक स्मार्ट कार्ड के साइज में पासबुक दिया गया होगा, जिसमें आपके अकाउंट नंबर तथा CIF number लिखा होगा, जिसमें CIF number ही आपका Customer ID होता है। तो जहां पे आपका Customer ID मांगा जा रहा है वहां पे आप अपने अकाउंट के CIF number को दे सकते हैं। और अगर आपने डिजिटल अकाउंट अपने मोबाइल से ओपन किए हैं या फिर आपके पास आपके बैंक का पासबुक नहीं है तो इसका दूसरा तरीका है एसएमएस के ज़रिए। दोस्तों, जब आप India Post Payment Bank में अपना अकाउंट ओपन करते हैं तो आपके मोबाइल में एसएमएस के द्वारा आपका Customer ID और account number India Post Payment Bank यानी IPPB की ओर से भेजा जाता है। तो अगर आप अपना Customer ID भूल चुके हैं तो आप अपने मोबाइल के मैसेज ऐप में आएँ और वहां पे आपको सर्च वाले आइकन पर क्लिक करें और फिर IPPB CUSTID लिख के सर्च करें, जिससे यदि आपके मोबाइल में IPPB की ओर से Customer ID का मैसेज आया होगा तो इसकी पूरी डिटेल को आप इसे खोल के देख सकते हैं, जहां पे आपको अपना Customer ID दिखाई देगा। और इसे पता करने का तीसरा तरीका है ईमेल के ज़रिए। तो दोस्तों, अगर आपने अपना अकाउंट ओपन करते वक्त अपना ईमेल आईडी दिया होंगे तो आपको अपने ईमेल को ओपन करके वहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन में IPPB लिखकर सर्च करें, जिससे नीचे में आपको बहुत सारे स्टेटमेंट की अटैचमेंट फाइल की मेल मिलेगी, जिसमें से किसी एक को ओपन करना है और सबसे नीचे आना है। वहाँ पे आपको एक पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, इसे डाउनलोड कर लें और इसके बाद इसे ओपन करें तो आपसे एक पासवर्ड मांगा जाएगा। उस पासवर्ड में आपको आपके नाम के फर्स्ट फोर लेटर को इंग्लिश के बड़े अक्षरों में लिखना है और बिना स्पेस दिए अपने डेट ऑफ बर्थ का D D M M Y Y मतलब जन्म तिथि के दिन और महीना को लिखना है और साल के अंत में उसके अंतिम के दो अक्षर को बिना स्पेस दिए लिखना है। इसे और अच्छी तरह से समझने के लिए आप उसी मेल को यहाँ से देखकर पढ़ सकते हैं। यहाँ पे उदाहरण के द्वारा अच्छी तरह से समझाया गया है कि आपको अपना पासवर्ड किस तरह से डालना है और फिर इसमें आपका अकाउंट नंबर तथा Customer ID लिखा हुआ मिल जाएगा। इससे भी आप अपना Customer ID को पता कर सकते हैं। और इसका चौथा तरीका है India Post Payments Bank के हेल्पलाइन नंबर one double five two double nine या फिर toll free number one eight double zero double eight double nine eight six zero पे कॉल करके उसके दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए इसके उपभोक्ता सेवा अधिकारी से बात करके तथा उसके द्वारा पहचान के लिए पूछे गए सवालों का जवाब देकर आप अपना Customer ID को उससे पूछ सकते हैं, जिससे आपका Customer ID उस अधिकारी द्वारा आपको बता दिया जाएगा। और इसका पांचवा तथा इस वीडियो का अंतिम तरीका अपना Customer ID को जानने का है India Post Payments Bank की ब्रांच में जाके ब्रांच मैनेजर या फिर अकाउंट ओपन करने वाले अधिकारी से आप अपने अकाउंट की Customer ID को पूछ सकते हैं, जिससे आपका Customer ID आपको बता दिया जाएगा। तो दोस्तों, यह था India Post Payments Bank के Customer ID को पता करने के पांच शानदार तरीके। इन पांच तरीकों में से आपको कौन सा तरीका सबसे बेस्ट लगा, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तथा नोटिफिकेशन बटन को ऑन करना नहीं भूलें, ताकि हमारी और भी नए नए लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को पूरे देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। खुश रहें और जीवन का आनंद लें।